गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम मैं सबसे छोटी हूँ हो उपवाचक कविता पढ़ेंगे। मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोदी में सोऊं, तेरा अंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ, तेरे साथ कभी न छोड़ूं तेरा हाथ, बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे चलती है मात। हाथ पकड़कर फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात, अपने कर से खिला धुला मुख धूल पोख सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात, ऐसी बड़ी न होऊं मैं तेरा स्नेह न खोऊं मैं, तेरे आंचल में छाया में छिपी रहूं निस्पृह निर्भय, कहूँ दिखा दे चंद्रोदय। यह सुमित्रा नंदन जी की कविता है। इस कविता का भाव यह है कि कवि कहते हैं, सुमित्रा नंदन पंत जी कहते हैं कि मैं सबसे छोटी हूँ। छोटी बच्ची का वर्णन वह क्या कहती है, जो अपनी माँ की सबसे छोटी संतान बनने की कामना करती है और वह छोटी बेटी बनकर अपनी माँ का लंबे समय तक स्नेह पाना चाहती है। छोटी बच्ची रहने पर वह अपने माँ का आंचल पकड़ पकड़ कर घूमती फिरेगी और यदि वह बड़ी हो जाएगी तो माँ उसे स्नेह देना बंद कर देगी और बड़े होने पर माँ उसे पहले ही तरह स्नेह नहीं देगी। छोटी रहने पर अपने हाथों से खिलाएगी और मुंह धुलाएगी। बच्ची के हाथ पैर धोना, फिर खिलौने देना और परियों की कहानी सुनाना आदि छुटपन में ही संभव हो सकता है। छुटपन यानी बचपन में ही संभव हो सकता है। जब बड़े हो जाते हैं तो बच्ची अपनी माँ का स्नेह खो देगी। अतः बच्ची छोटी बनकर ही अपनी माँ का स्नेह लगातार पानी चाहती है, जिससे वह सुरक्षित रह सकती है। इस तरह छोटी सी लड़की अपनी माँ से कहती है। तो बच्चों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।